दोस्तों नमस्कार, मैं संजय मग्गू और एक बार फिर मौजूद हैं Desh Rojana के डिजिटल मीडिया मंच पर। हरियाणा विधानसभा चुनाव के लिए मतगणना का कार्य अभी भी जारी है। कहीं चुनावों के परिणाम के फैसले आ चुके हैं तो कहीं अभी मतगणना चल रही है। कुछ सीटें ऐसी हैं जहां पर कि नज़दीक का डिफरेंस है और उसको लेकर के प्रत्याशियों के बीच में ऊहापोह की स्थिति है, वाद विवाद का मामला है। लेकिन इस वीडियो में मैं आपके साथ चर्चा में हूं फरीदाबाद संसदीय क्षेत्र को लेकर। आपको हमने पहले बताया था कि हमने हरियाणा की जो 10 लोकसभा सीटें हैं संसदीय क्षेत्र के हिसाब से उनका आकलन भी किया था, प्रत्याशी भी बताए थे। आकलन कई बार ठीक होते हैं और कई बार गलत होते हैं। अगर इस चुनाव का मैं आपको बताऊं तो ये चुनाव कुछ अजीब अलग प्रकार का चुनाव था। इस चुनाव के अंदर तमाम एग्जिट पोल औंधे मुंह गिरे। इस चुनाव के अंदर तमाम अनुमान, तमाम आंकड़े सब ध्वस्त हो गए और भारतीय जनता पार्टी के पक्ष में जो मतदाताओं का गुपचुप रुझान था वो सब कुछ सामने आया। अगर फरीदाबाद संसदीय क्षेत्र की बात करें तो एक लाइन में कह सकते हैं कि कृष्णपाल गुर्जर ने एक बार फिर फरीदाबाद संसदीय क्षेत्र में अपना सात का दम दिखाया है। सात का दम, सात का दम इसलिए आपसे बता रहा हूं कि 2019 में भी फरीदाबाद संसदीय क्षेत्र में भारतीय जनता पार्टी के सात नेता चुनाव जीते थे, विधायक बने थे। इस चुनाव में जब ये शुरू हुआ था और जब चुनाव चल रहा था तो फरीदाबाद संसदीय क्षेत्र को लेकर तमाम कयास थे। तमाम कयासों के अंदर ये था कि जैसे यहाँ पर भारतीय जनता पार्टी पिछड़ रही है और कांग्रेस आगे जा सकती है, लेकिन तमाम अनुमान वो ध्वस्त हुए हैं और कृष्णपाल गुर्जर ने एक बार फिर वही अपना सात का दम दिखाया है। पिछले चुनाव के अंदर जो 2019 का चुनाव हुआ था, उस चुनाव के अंदर जिस सीट पर एनआईटी की विधानसभा सीट जिस पर भारतीय जनता पार्टी पिछले चुनाव में हारी थी, इस चुनाव में भारतीय जनता पार्टी ने वहां पर भी अपना कमल खिला लिया। यानी कि एनआईटी के अंदर सतीश फागना, जो कृष्णपाल गुर्जर का एक प्रयोग था, वो सक्सेस हुआ, कामयाब हुआ और सतीश फागना चुनाव जीत गए। और दूसरी विधानसभा सीट जो 2019 में भारतीय जनता पार्टी हारी थी, निर्दलीय कैंडिडेट वहां से चुनाव जीत गए थे नैनपाल रावत। अब की बार पृथला विधानसभा सीट भारतीय जनता पार्टी को लगातार चौथे चुनाव में भी पृथला में सफलता नहीं मिली और यहां पर कांग्रेस के रघुवीर सिंह तेवतिया चुनाव जीत गए। जो कृष्णपाल गुर्जर का साथ का दम वाली बात मैं आपसे कर रहा हूं, उसको आपको कंटिन्यू दोहराते हैं कि कौन-कौन सी विधानसभा सीट फरीदाबाद से भारतीय जनता पार्टी जीत गई। सबसे पहले बात करेंगे तो तिगांव विधानसभा सीट, कृष्णपाल गुर्जर का ये अपना पेरेंटल विधानसभा सीट है। यहाँ से 2009 में कृष्णपाल गुर्जर विधायक बने थे। इस विधानसभा सीट पर राजेश नागर को भारतीय जनता पार्टी ने टिकट दिया तीसरी बार। 2014 में भी दिया था, 2019 में भी दिया और 2024 में भी दिया। राजेश नागर बड़े अंतर से चुनाव जीते हैं। राजेश नागर इस चुनाव के अंदर भी यानी कि तिगांव विधानसभा सीट पर भारतीय जनता पार्टी का कब्जा कायम रहा है।
अगली विधानसभा की बात करें तो फिर फरीदाबाद विधानसभा सीट 2014 में यहाँ से विपुल गोयल विधायक बने थे। 2019 में यहाँ पर विपुल गोयल का टिकट बदल करके नरेंद्र गुप्ता को टिकट दिया गया, नरेंद्र गुप्ता चुनाव जीत गए। अब इस चुनाव के अंदर एक बार फिर से विपुल गोयल को लाया गया और विपुल गोयल तीसरा चुनाव, अगर अपना चुनाव उनका दूसरा और भारतीय जनता पार्टी के कैंडिडेट की जीत की हैट्रिक फरीदाबाद विधानसभा में। विपुल गोयल चालीस हजार से ज़्यादा वोटों से चुनाव जीते हैं और उन्होंने यहाँ पर लखन सिंगला जो कांग्रेस के कैंडिडेट थे उनको बड़े अंतर से हराया। ये कृष्णपाल गुर्जर के संसदीय क्षेत्र में भारतीय जनता पार्टी की दूसरी जीत। तीसरी जीत के रूप में अगर कहें तो फिर जो चौंकाने वाला परिणाम रहा वो बड़खल विधानसभा है। कृष्णपाल गुर्जर जी से कल मेरी टेलीफोनिक बात हो रही थी तो वो दावा कर रहे थे कि एनआईटी और बड़खल दोनों जीतेंगे। तो बड़खल विधानसभा सीट से जो कृष्णपाल गुर्जर के परंपरागत प्रतिद्वंदी रहे हैं चौधरी महेंद्र प्रताप सिंह, चार महीने पहले लोकसभा का चुनाव हारे थे महेंद्र प्रताप कृष्णपाल गुर्जर से। और इस चुनाव के अंदर कृष्णपाल गुर्जर के सबसे जो पसंदीदा और प्रिय कैंडिडेट जो कह सकते हैं, उनके चुनाव प्रचार में कई बार कहा कृष्णपाल गुर्जर ने कि धनेश अदलखा मेरे दूसरे बेटे हैं, देवेंद्र जैसे उनके बेटे हैं वैसे ही उन्होंने कहा कि धनेश अदलखा मेरे दूसरे बेटे हैं। तो धनेश अदलखा यहाँ पर बड़े अंतर से यानी कि पैंसठ छियासठ सौ वोट से चुनाव जीत गए हैं। विजय प्रताप को लगातार दूसरी हार। और अगर महेंद्र प्रताप जी के परिवार को कहें तो चौधरी महेंद्र प्रताप को इस चुनाव के अंदर बड़खल विधानसभा में और फरीदाबाद में लगातार चौथी हार। 2014 में चुनाव हारे थे महेंद्र प्रताप, 2019 में चुनाव हारे विजय प्रताप, 2024 में लोकसभा का चुनाव हारे चौधरी महेंद्र प्रताप और अब 2024 का विधानसभा चुनाव विजय प्रताप हार गए हैं। इस विधानसभा सीट पर जो मैं कह रहा था कि चौंकाने वाला परिणाम, बहुत ही चौंकाने वाला परिणाम रहा। अगली विधानसभा की बात करें तो फिर फरीदाबाद की एनआईटी सीट, फरीदाबाद की एनआईटी सीट पर नगेंद्र भड़ाना का दावा था। नगेंद्र भड़ाना दावा कर रहे थे यहाँ चुनाव के लिए। नीरज शर्मा यहाँ पर कैंडिडेट कांग्रेस के थे और पिछली बार वो एमएलए थे। नीरज शर्मा ने विधायक होते हुए कभी यहाँ कफन पहना और कभी चप्पल उतारी। ये तमाम दाव पेच नीरज शर्मा के कोई काम नहीं आया। नीरज शर्मा का इस चुनाव के अंदर एक वीडियो वायरल हुआ था जिसमें वो कहते थे कि जिस बूथ पर ज़्यादा वोट मिलेंगी वहाँ 50 नौकरी मिलेंगी, लेकिन ये तमाम बातें उनके लिए उल्टी साबित हुई और यहाँ पर कृष्णपाल गुर्जर का प्रयोग सतीश फागना के रूप में कामयाब हुआ। सतीश फागना भी बड़े अंतर से चुनाव जीते हैं। पहली बार एनआईटी में कमल खिल गया। अगली विधानसभा की बात करें तो बल्लभगढ़ विधानसभा सीट, बल्लभगढ़ विधानसभा सीट पर मूलचंद शर्मा को लेकर के, हालांकि हमने अपने सभी वीडियोस में कहा था कि मूलचंद शर्मा चुनाव जीतेंगे, लेकिन कुछ लोग कहते थे कि यहाँ पर मूलचंद शर्मा और निर्दलीय कैंडिडेट शारदा राठौर का टफ मुकाबला है, अच्छा कॉन्टेस्ट है, लेकिन इस कॉन्टेस्ट के अंदर मूलचंद शर्मा एक बार फिर चुनाव जीत गए और फरीदाबाद संसदीय क्षेत्र में ये पांचवी जीत और फरीदाबाद जिले की भी ये पांचवी जीत कृष्णपाल गुर्जर के संसदीय क्षेत्र में। अगली बात करते हैं तो फिर पलवल से गौरव गौतम, करण सिंह दलाल कद्दावर नेता हैं, चुनाव पांच बार जीत चुके हैं, पांच बार के विधायक हैं और अब की बार वो तीसरा चुनाव हार भी गए। इससे पहले वो 2009 में चुनाव हारे थे, 2019 में हारे और अब ये लगातार उनकी तीसरी हार 2024 में। और करण सिंह दलाल बड़े मार्जिन से चुनाव हारे हैं, चालीस हज़ार से ज़्यादा वोटों से करण सिंह दलाल चुनाव हार गए हैं और गौरव गौतम चुनाव जीते हैं। आप कहें तो इसको फरीदाबाद संसदीय क्षेत्र में जो कृष्णपाल गुर्जर का संसदीय क्षेत्र है उसमें ये छठवीं जीत गौरव गौतम के रूप में। अगर आपको बताऊं तो गौरव गौतम एक बड़ा राजनीति का बड़ा नाम इस चुनाव को जीतने के बाद खासकर दक्षिण हरियाणा की राजनीति के अंदर एक बड़ा नाम बन जाएंगे। अगली बात करें तो फिर होडल विधानसभा सीट, कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष चौधरी उदयभान यहाँ मैदान में, कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष। इस चुनाव का मैं आपको बताऊं कि यहाँ पर तमाम आंकड़े, तमाम दावे थे कि उदयभान बड़े अंतर से जीतेंगे, लेकिन कृष्णपाल गुर्जर कल भी कह रहे थे कि होडल विधानसभा सीट का चुनाव परिणाम चौंकाने वाला होगा और वहां पर हरेंद्र रामरतन चुनाव जीतेंगे। हरेंद्र रामरतन कृष्णपाल गुर्जर के सबसे नज़दीकियों में जो नवरत्न कहे जा सकते हैं उनके अंदर शामिल रहे हैं। 2019 के अंदर भी हरेंद्र रामरतन टिकट की दौड़ में थे, टिकट उनको मिल नहीं पाया था। फिर पलवल नगर परिषद के चेयरमैन का चुनाव था तो हरेंद्र रामरतन का नाम वहां भी चला था, वहां भी बात नहीं बनी थी। इस विधानसभा चुनाव में हरेंद्र को टिकट मिला और हरेंद्र रामरतन ने कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष को चुनाव हरा दिया। मैं आपको बताता चलूं कि जब कभी चुनाव की बात चलती थी तो कृष्णपाल गुर्जर के जो निजी सहायक हैं, उनका जो काम देखते हैं किरणपाल खटाना, वो कई बार कहा करते थे कि आप अचंभित रह जाएंगे कि कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष यहाँ चुनाव हारेंगे, और वो हुआ। और कृष्णपाल का 7 कदम होडल से शुरू होकर के और तिगांव तक पहुंचा, यानी कि होडल की विधानसभा सीट हरेंद्र रामरतन चुनाव जीत गए। जो मैं आपको बता रहा था कि कृष्णपाल गुर्जर का 7 कदम यहाँ कायम रहा। पिछले विधानसभा चुनाव में भी 2019 में भी 7 सीटें जीते थे और 2024 में भी 7 सीटें जीते। ये जरूर है कि 2 विधानसभा सीट बदल गई। हथीन विधानसभा सीट, हथीन से प्रवीण डागर एमएलए बने थे 2019 में। इस बार उनके स्थान पर नया प्रयोग हुआ, मनोज रावत को टिकट मिला भारतीय जनता पार्टी का। लेकिन यहाँ जो शुरू से माहौल जो बना हुआ था, जो शुरू से नैरेटिव सेट था, वो लगता था कि मोहम्मद इजराइल चुनाव जीतेंगे, तो इजराइल मोहम्मद तैंतीस हज़ार के आसपास बड़े अंतर से चुनाव जीते हैं।
और दूसरी सीट जो मिली कांग्रेस पार्टी को, वो प्रथला की विधानसभा सीट मिली रघुवीर सिंह तेवतिया। तमाम आंकड़ों में तमाम सभी जगह बताया जाता था कि रघुवीर सिंह तेवतिया चुनाव जीत सकते हैं, वही हुआ, रघुवीर सिंह तेवतिया चुनाव जीते और रघुवीर सिंह तेवतिया ने यहाँ पर टेकचंद शर्मा को बड़े अंतर से चुनाव हरा दिया। तो ये फरीदाबाद संसदीय क्षेत्र में कृष्णपाल गुर्जर का सात का दम, जिसमें होडल से शुरू होकर होडल में हरेंद्र रामरतन, पलवल में गौरव गौतम, उसके बाद आगे चलते हैं तो फिर बल्लभगढ़ में मूलचंद शर्मा, एनआईटी में सतीश फागना, बड़खल विधानसभा में धनेश अदलखा, फरीदाबाद संसद विधानसभा सीट पर विपुल गोयल और तिगांव में राजेश नागर। आप मान करके चले कि हरियाणा की जो राजनीति है, पिछली सरकार बनने में, 2019 की सरकार बनने में फरीदाबाद संसदीय क्षेत्र का बड़ा महत्व माना गया, बड़ा सहयोग माना गया। और अब जब 2024 की बात है तो फिर फरीदाबाद संसदीय क्षेत्र में जो सात विधायक भारतीय जनता पार्टी को मिले, ये मील का पत्थर साबित होंगे। कमेंट्स बॉक्स में आप बताएं कि हरियाणा की सरकार बनवाने में फरीदाबाद संसदीय क्षेत्र का योगदान को आप किस रूप में आंकते हैं। कमेंट्स बॉक्स में जरूर बताएं। जुड़े रहें हमारे साथ, देखते रहें Desh Rojana.
हमारे साथ जुड़े रहने के लिए सब्सक्राइब करें Desh Rojana के यूट्यूब चैनल को और नई वीडियो की नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन जरूर दबाएं।
अगर आप ये वीडियो Facebook या इंस्टाग्राम पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक और फॉलो ज़रूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें।